आप देख रहे हैं खबर सीजी नी उस खबरों के तेजब डेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जांजगीर चांपा की बारादवार पुलीस ने पीक अप में भर कर ले जाय जा रहे डेड़ कुइंटर गांजा को जब तक किया है जर्त गांजा की कीमा साथ लाग पचास हजार है आरोपी पीक अप ड्राइवर मध्या प्रदेश के डिंडोरी का रहने वाला है ओडिशा के संबलपूर से मध्या प्रदेश ले जाय जा रहा था पूलिस को मुखबिर से सुचना मिली की एक वहान में गांजा ले जाय जा रहा है जिसके बाद पूलिस ने सकरेली गाउं के पास सफेद रंग के पीक अप वहान को रुखवाया तो उसमें चार बोरी में गांजा भरा मिला जिसका कूल वजन डेड़ कुंडल है मामले में पूलिस ने आरोपी पीक अप ड्राइवर कृष्ण कुमार्तिवारी को गिरफतार किया है और उसके खिलाफ नार्कोटिक्स एक्ट की धारा बीस भी के तहद जूर मदर्च किया है ब्यूरो रिपोर्ट, खबर सीजी नियूस, हमारी खबरों को फेस्बुक, ट्वीटर और इंस्ट्रागाम में भी आप देख सकते हैं बारदर थान शेतर के ये मामला है, पुलिस को मुगबिर के द्वरे ये सूचना प्राप्त हुए थी कि सकती की और से सफेद रंग की पिकप वहन आ रही है जिसमें आवयद मादक पतार्थ गांजा लोडेड है जिसे वो तसकरी के लिए लेकर जा रहे हैं जिसमें पिकप वहन का जो चालक है उसमें अपना नाम कृष्ण कुमार तिवारी बताया जब पिकप वहन की तलाशी ली गई तो उसमें पीछे ट्रॉली में बोरियों में गांजा जिसकी कुल जो वजन है वो एक मिंटल पचास केजी है और जिसकी कुल कीमत साथ लाग पचास हजार रूपे के आसपास है इसे पुलिस के द्वारा बरामत किया गया है और पुलिस के द्वारा एंडी पीए सेक्ट की धारा के तहत विदिवत कारेवाही करते हुए नमबर्स भी पुलिस के दोरा लिए गये हैं जिसकी तद्दीकी पुलिस के दोरा की जा रही है कि इसमें और लोगों की सलगनता है या नहीं